औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Welcome to my YouTube channel Lucky Sir. और आपके यहाँ आज मैं एक और प्रॉपर्टी लेकर हाज़िर हुआ हूँ और आज की प्रॉपर्टी में मैं आपको पढ़ाऊँगा multiplication over addition कैसे सोल्व की जाती है, और आपको ये भी पढ़ाऊँगा कि multiplication over subtraction कैसे सोल्व क्लियर की जाती है। तो मैंने कल आपको पढ़ाया था, पर शायद कुछ मैंने मिस कर दिए थे टॉपिक, उसको भी मैं आज क्लियर कर दूंगा, ठीक है। वो कैसे होगी क्लियर आपको बता रहा हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले आप ये देख लें, यहाँ पर जो लिखा हुआ है distributive property of multiplication और एडिशन, ये भी सीखेंगे हम और इसको भी सीख लेंगे कि कौन सी है सब्ट्रैक्शन की। और आपको ये भी बताऊंगा कि लेफ़्ट क्या होता है और राइट क्या होता है, ठीक है। तो इससे आज हम अच्छे तरीके से सोल्व करेंगे। तो सबसे पहले आप देख लें यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, distributive property of multiplication over addition. इसकी यहाँ मैंने लिख लिया है लेफ़्ट और राइट। सबसे पहले आप ये समझ लें लेफ़्ट और राइट का मतलब क्या है, ठीक है। और इसे जो हम <clears throat> क्या कहते हैं, इसको डिफाइन करते हैं ना, वो टू मेथड्स में करते हैं। कितनी मेथड्स में करते हैं? टू मेथड्स में। ये भी आपको बात लाजमी याद रखनी है। और वो मेथड्स कौन से हैं? वो मेथड्स ये है, एक एडिशन का है और दूसरा कौन सा है, सब्ट्रैक्शन का है। जैसे मैंने पहले आपको पढ़ाई थी कम्यूटेटिव और एसोसिएटिव, उसमें मैंने आपको बताया था ना कि वो किस में सोल्व की जाती है, एक एडिशन थी और दूसरी क्या थी, multiplication थी। और उसमें भी यही यूज़ कर रहे थे किसमें, Associative property में भी एडिशन और multiplication. लेकिन इसमें हम क्या करेंगे, एक एडिशन होगा और दूसरा subtraction होगा। वो क्या है, लेफ्ट और राइट में है, वो भी आपको मैं समझा रहा हूँ। तो सबसे पहले आप इस सम्स को फोकस करें जो मैंने ऑलरेडी वैल्यू आपकी यहाँ लिख लिया है। यहाँ पर आप देखें ए है और स्मॉल ब्रैकेट स्टार्ट हो रही है, बी प्लस सी है, सेम here यहाँ पर ए भी लिखा हुआ है और प्लस में ए सी है, यानी ये मल्टीप्लाई हो रहे हैं। यहाँ पर आप ए जो मेंबर लिखा हुआ है, आप इस पर फोकस करें, ये कौन सी साइड में, लेफ्ट साइड में है ना, इसीलिए हम इसे क्या कहते हैं, लेफ्ट। अब ये लेफ्ट में है इसीलिए यहाँ पर ये लेफ्ट में आ गया। और यहाँ पर इसको हम इस सूरत में भी लिख सकते हैं, एक और तरीका भी है इसे लिखने का, आप वो भी यूज़ कर सकते हैं अगर आपको ये इस पर कुछ थोड़ा सा डाउट्स हो तो ये कैसे होगा। तो इसलिए आप ऐसा भी लिख सकते हैं, क्या ए को मल्टीप्लाई कर दें बी से और सेम here plus में साइन यूज़ करें प्लस की, और यहाँ पर क्या करेंगे, ए को मल्टीप्लाई करें सी से, तो आपकी सेम प्रॉपर्टी की ये राइट साइड है आ जाएगी, ठीक है। तो राइट क्या होता है, राइट भी आप सीखते हैं। राइट में ऐसा होता है, राइट में आप देखिए यहाँ पर क्या था, सी ब्रैकेट में बंद है, यानी बी प्लस सी क्या है, ब्रैकेट में क्लोज्ड है, और ए कौन सा है, बाहर है, और ये हमें दिखाई दे रहा है कि लेफ्ट साइड पे है, ठीक है बाबा। और यहाँ पर ए प्लस बी ब्रैकेट में बंद है, सी को हमने क्या किया है, बाहर निकाला है। तो ये हमारी कौन सी साइड है, राइट साइड है। क्यों क्यों राइट है, क्योंकि राइट का जो मेंबर है ना वो बाहर निकला हुआ है। सेम here इसकी यह साइड में क्या हो गया, ए को मल्टीप्लाई करेंगे बी से और प्लस की साइन बीच में यूज़ करेंगे, बी को मल्टीप्लाई करेंगे सी से और ये हमारे बन जाएगी। अगर फिर भी आपको ये समझ नहीं आ रही तो इसका भी एक हल है, आप इसको भी इस तरीके से अलग करके लिख सकते हैं। वो कैसे आए वो भी मैं आपको बताता हूँ। तो आप इसको ऐसा कर सकते हैं, A multiply by B plus की साइन यूज़ करके यहाँ पर लिख लें बी मल्टीप्लाई बाय सी, तो ये ऐसे सोल्व हो जाएगी और दोनों साइड में प्रूफ हो जाएगी। अगर फिर भी आपसे प्रूफ नहीं होती तो मैं आपको प्रूफ करके समझा देता हूँ, ठीक है बाबा। तो Distributive property of multiplication over subtraction वो कैसी होती है, वो भी सेम टू सेम यही मेथड है इन दोनों का, आपको ये बात लाजमी याद रखनी है। तो सबसे पहले अगर मैं यहाँ पर लिख लूँ लेफ्ट, तो इसका लेफ्ट क्या होगा, आ, इसका लेफ्ट ऐसा होगा, यहाँ पर लिखा है ना मैंने जैसे ए, यहाँ पर लिखा बी, यहाँ पर लिखा हुआ है ना प्लस, यहाँ पर प्लस की साइन है, बस आपको चेंजिंग और कुछ नहीं करनी। यहाँ पर माइनस की साइन यूज़ करेंगे और यहाँ सी लिखेंगे, ब्रैकेट को क्लोज कर देंगे। सेम here यहाँ पर लिखेंगे A B minus A C, तो ये आपकी लेफ्ट हैंड साइड डिस्ट्रीब्यूटिव की प्रॉपर्टी बन जाएगी। और आप इसको multiplication यानी इसको आप राइट हैंड साइड में फाइंड करेंगे तो राइट हैंड साइड में भी आप इसको कर सकते हैं। अब इसका मैं अगर राइट लिखूं तो राइट कैसा होगा वो आप देखें, तो राइट इसका होगा same here A minus B bracket close और उसके बाद सी लिखूंगा। सेम here क्या करूँगा यहाँ पर आ, इसकी साइड है ए बी और माइनस क्या लिखूंगा बी सी। इसी तरीके से आपकी ये भी सोल्व हो जाएगी। तो ये हमारे कौन सी साइड मिला हमें, ये हमें राइट साइड मिला और ये हमारा कौन सा साइड है, लेफ्ट साइड है। हाँ, इसके हम सम्स को भी प्रूफ करके देखेंगे कि कैसा सम्स प्रूफ किया जाता है, ठीक है। तो अब मैं इसके इस प्रॉपर्टी का एक दो सम्स भी सोल्व कर देता हूँ ताकि आपके यहाँ ये डाउट्स क्लियर हो जाए। अब देखिए मैं ऐसे क्या करता हूँ, इसकी मैं आ, क्या थी distributive property of multiplication over addition, ठीक है बाबा। तो इसकी मैं क्या दर्जा लेकर एक सम्स लेकर इसे सोल्व करूँगा। तो मैं यहाँ पर एक सम्स ले रहा हूँ, जैसे कि यहाँ पर थ्री और मल्टीप्लाई करता हूँ उसको किसी भी नंबर के साथ फाइव प्लस में टू, ठीक है बाबा। अब इसकी मैंने ये लेफ्ट हैंड साइड लिख लिया है, अब मैं इसके क्या राइट हैंड साइड लिखूंगा और उसके बाद इसे हम क्या करेंगे, सोल्व करेंगे। तो सेम here आपको क्या करना है, थ्री ब्रेक यानी सम्स को हमेशा हम क्या करते हैं नीचे उतारते हैं सेम ही, ताकि हमारे सम्स पर किसी किस्म का असर ना हो। तो इसका मैंने लेफ्ट लिख लिया है, अब यहाँ पर जो है राइट में लिखूंगा, फिर देखेंगे इसे प्रूफ करके देखेंगे कि ये प्रूफ होता है कि नहीं होता, ठीक है बाबा। तो यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, ए बी यानी ए और बी, यानी इसको मैंने आपको और तरीका भी बताया था कौन सा, कि इसे हम अलग अलग करके भी लिख सकते हैं। क्या ए मल्टी ए multiplied by B bracket close plus में ए मल्टीप्लाइड बाय सी, ठीक है। तो यहाँ पर मैं समझ लूँगा कि ये ए का वैल्यू है, बी का है और ये सी का है। तो यहाँ पर इसकी इक्वलिटी के साइन के सामने ए का वैल्यू कौन सा है, थ्री है, इसको मल्टीप्लाई करूँगा बी की वैल्यू के साथ यानी फाइव के साथ, सेम मेरे प्लस के साइन यूज़ करूँगा। ए का वैल्यू मेरा कौन सा है, थ्री है और सी लिखा हुआ है तो सी का वैल्यू कौन सा है, टू है। तो अब देखेंगे कि इसका लेफ्ट है और राइट क्या होता है। तो आप ब्रैकेट के जो बाहर है उसे आप छोड़ दें, सेम ही लिख लें, ठीक है। इस दोनों को आपस में करेंगे ऐड, ब्रैकेट के बाहर मीन्स बोडमास यानी यहाँ पर मल्टीप्लाई ऑलरेडी होगी। तो फाइव को अगर हम टू से ऐड करेंगे तो कितना आएगा, सेवन, ठीक है। और सेवन को हम अगर तीन मरतबा मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आंसर आएगा, ट्वेंटी वन आएगा, ठीक है। हमारे पास इस साइड का आंसर निकल चुका है, अब इस साइड का निकाल है। अब फाइव को अगर हम थ्री टाइम्स मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आंसर आएगा, फिफ्टीन आएगा। और उसके बाद प्लस के साइन यूज़ करेंगे, थ्री को टू टाइम्स मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्स आएगा। और फिफ्टीन से अगर हम सिक्स ऐड करेंगे तो कितना आंसर आएगा, ट्वेंटी वन। तो ये देख लें आप दोनों साइड में क्या हो गया, प्रूफ हो गया। तो ये हमारा था कौन सा था, distributive property of multiplication over addition. अब हम इसे subtraction की तौर भी सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर जो लिखा हुआ है हमारे यहाँ वैल्यू ऑलरेडी मैंने आपको समझा दिया है, distributive property of multiplication over subtraction. अब इसका वैल्यू हम यहाँ पर लिखेंगे और उसको हम क्या करेंगे, अच्छे तरीके से सॉल्व कर लेंगे। तो देखिए आप, इसका वैल्यू मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ, जैसे कि ये प्लस में था तो इसका वैल्यू कौन सा होगा, माइनस में होगा। तो क्या करता हूँ मैं इसकी, यानी ये हमारा कौन सा था, लेफ्ट था, इसको लेफ्ट के तरीके में सोल्व करके देखते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ए और B minus C, same here क्या करूँगा इसकी यहाँ इक्वलिटी के साइन यूज़ करके ए बी और उसके बाद माइनस में ए सी, ठीक है। तो आए इसके भी हम प्रूफ करके देखते हैं, सेम वैल्यू कोई मैं बता लेता हूँ, कोई मसला नहीं है, ठीक है। तो देखिए आप यहाँ पर मैं आ, मसलन थ्री लिख ले रहा हूँ, थ्री उसके बाद फाइव माइनस टू, ओके। और उसके बाद यहाँ पर भी दोनों वैल्यू रखूँगा, थ्री मल्टीप्लाइड बाय फाइव माइनस के साइन और उसके बाद ए का वैल्यू थ्री है और सी का वैल्यू क्या है हमारा, टू है, तो इसको यहाँ लिख लूँगा सेम। अब क्या करूँगा ऐसे में आपस में मल्टीप्लाई कर दूंगा, थ्री सेम बाहर लिख रहा हूँ, मल्टीप्लाई के साइन यूज कर, फाइव से अगर मैं टू माइनस करूँगा तो थ्री आएगा, थ्री को थ्री से मल्टीप्लाई करूँगा तो नाइन आ जाएगा, ठीक है। सेम here यहाँ पर इन दोनों को मैं आपस में मल्टीप्लाई करूँगा तो फिफ्टीन आएगा और उसके बाद माइनस के साइन यूज़ करूँगा, थ्री को टू टाइम्स मल्टीप्लाई करूँगा तो सिक्स आएगा, फिफ्टीन से अगर मैं सिक्स को माइनस करूँगा तो कितना आंसर आ जाएगा, नाइन आ जाएगा। इसी तरीके से हमारी क्या हो गई आज की जो प्रॉपर्टी आखिरी थी, कौन सी property, distributive property of multiplication over addition, वो क्या हो गई, सोल्व हो जाए हो, हो गई।
तो उम्मीद करता हूँ कि मेरी आज की वीडियो आप सबको पसंद आ गई होगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह मैं आपके यहाँ कुछ अच्छी लेक्चर लाऊंगा, यानी नेक्स्ट वीडियो में हम इंशाल्लाह सीखेंगे properties of equal equality of real numbers और उसके बाद property of inequalities of real numbers. उसके बाद हम क्या करेंगे, एक्सरसाइज का अच्छे तरीके से स्टार्ट लेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।